मौसम विभाग ने Uttarakhand में बहुत भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। आज येलो अलर्ट जारी किया गया है और अगले दो दिनों के लिए रेड अलर्ट जारी किया गया है। इस वक्त मैं आपदा प्रबंधन विभाग में मौजूद हूँ। ये कंट्रोल रूम है आपदा प्रबंधन विभाग का। आप देखेंगे तो इस आपदा प्रबंधन विभाग के कंट्रोल रूम में हर डिपार्टमेंट के कर्मचारी यहाँ मौजूद हैं। S D R F, N D R F, जल विभाग, टूरिज्म, उसके अलावा सिविल एविएशन और तमाम डिपार्टमेंट के अधिकारी कर्मचारी यहाँ मौजूद हैं। ये इसलिए यहाँ पर वो बनाया, कंट्रोल रूम बनाया गया है ताकि किसी भी डिपार्टमेंट की कोई अप्रिय सूचना या कोई घटना कहीं आती है तो तुरंत इस सूचना को राज्य के स्तर पर या फिर अधिक अधिकारियों के स्तर पर आगे भेज दिया जाए। सभी कर्मचारियों को आप देख रहे हैं यहाँ पर मुस्तैदी से तैनात हैं। एसडीआरएफ, एनडीआरएफ टीमों को अलग अलग जगह तैनात किया गया है ताकि जो बारिश की वजह से लैंडस्लाइड या सड़कें ब्लॉक होने की संभावना आती है उनको तत्कालिक खोल दिया जाए। पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट यहाँ यहाँ देखेंगे आप तो मौजूद है, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के कर्मचारी मौजूद है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के कर्मचारी मौजूद हैं। उसके अलावा आप देखेंगे तो हेल्थ डिपार्टमेंट के कर्मचारी यहाँ मौजूद है, अर्बन डिपार्टमेंट के कर्मचारी मौजूद हैं। यानी कि हर डिपार्टमेंट के कर्मचारी को एक कंट्रोल रूम बनाया गया है यहाँ पर ताकि सूचनाओं को तत्कालिक तौर पर आगे भेज दिया जाए। तो ये एक तरह से यहाँ जो प्रदेश का कंट्रोल रूम है ये किस तरह से काम करता है आप देख रहे हैं कि तमाम कर्मचारी और अधिकारी यहाँ मौजूद हैं। सुबह से ही सचिव आपदा यहाँ पर मौजूद हैं, वो लगातार पूरे प्रदेश भर में निगरानी बरते हुए हैं ताकि कहीं से भी किसी तरह की अप्रिय घटना है तो उसे तत्कालिक तौर पर उसे पूरी तरह से आगे बढ़ाया जाए और उस पर सुविधा के लिए लोगों को हर तरह से मुस्तैद रहने के लिए कहा जाए। खासकर अगर देखा जाए तो आपदा प्रबंधन विभाग का मुख्य कारण कारण तब होता है, काम होता है जब बहुत ज़्यादा बारिश होती है, लैंडस्लाइड की वजह से दिक्कतें हो जाती हैं, तो सड़कों को किस तरह से खोलना है, लोगों को किस तरह सहायता करती है करनी है। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो एसडीआरएफ और एनडीआरएफ का जो काम है वो सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि कहीं पर अगर कोई घटना होती है तो एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की टीमें ही वहाँ पर जाकर हर तरह से लोगों को सुविधा मुहैया कराई जाती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो एक पूरा स्लैब यहाँ पर बना हुआ है जो एक बड़ी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि कहाँ कहाँ बारिश हो रही है और किस तरह से इसको आगे आगे भेजना है, किस तरह से कर्मचारियों को आगे बताना है, अधिकारियों को बताना है। तो ये पूरी तरह से यहाँ कंट्रोल रूम इस तरह से काम करता है ताकि प्रदेश भर में जो भारी भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है, क्योंकि आज येलो अलर्ट है और कल अगर इक्कीस बीस तारीख को देखा जाए और इक्कीस इक्कीस तारीख को देखा जाए तो रेड अलर्ट जारी किया गया है मौसम विभाग की तरफ से। पहाड़ी क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा बारिश होने की संभावना जताई गई है। उसी को देखकर आपदा प्रबंधन विभाग ने कंट्रोल रूम में सभी कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई है। ये मानसून सीजन के दौरान सभी कर्मचारी यहाँ मौजूद रहते हैं और अलग अलग तरह से कर्मचारी यहाँ बैठते हैं। चौबीस घंटे इनकी ड्यूटी तैनात रहती है ताकि सूचना को आगे प्रेषित किया जाए और तत्कालिक तौर पर लोगों को राहत दी जा सके। देहरादून से कंट्रोल रूम से अपने सहयोगी क्रिस्टोफर लॉरेंस के साथ पंकज राणा, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।